नमस्कार मैं हूँ सूकरती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है धार्मेक मानिताओं के मताबिक आरती करने और आरती में शामल होने से बहुत पुन्य लाब मिलता है पद्मपुराण में वर्णन है कि कुमकुम अगर कपूर घृत और चंधन की पांच या साथ बत्यां बनाकर या रूई और घी से बने बत्यों से आरती करनी चाहिए आरती शंक घंटी बजा करनी चाहिए ऐसे में आये जानते हैं कि पुजा के बाद आरती करने का धार्मिक और वेग्जानिक महत्व क्या है धार्मिक मानिताओं के मताबिक आरती उची स्वर और एक ही लेताल में गाई जाती है जश्से पूरा वाता वरन भक्ति में संगीत में हो जाता है ये माहौल हर स्थुती में मन को सुकून देने वाला होता है। अलग-अलग देवताओं की स्थुती के लिए अलग-अलग बाद्दे यंत्रों को बजा कर गायन करने से देवी देवता शीग्र ही प्रसन्न होते हैं। धर्म-शास्त्रों के मताबिक आर्थी करने वाले व्यक्ति पर इश्वर की सदयव कृपा बनी रहती है। आर्थी करने का वैज्यानिक महत्यों। आर्थी के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली रूई की बत्ति के संग घी या कपूर जब जलते हैं तो वातावरण सुगंदित हो जाता है। जसे आसपास की नकारात्मक उर्जा दूर होती है और सकारात्मक उर्जा का संचार होने लगता है। मंदिरों में आर्थी, शंक, ध्वनी, घंटे, घडियाल के साथ होती है। घंटे नाच से कई शाररिक कष्ट दूर होते हैं और मन की शांती के साथ साथ कई मानसिक उर्जा मिलती है। अनेक शोदों से ये सपर्ष्ट हो चुका है कि घंटे और शंक से निकली ध्वनिया कई तरह के संक्रामक किटाड़ों का नाश कर देती है। आर्थी से पूर्व होती है ईश्वर की पूजा। सकंद पुराण में भगवान की आर्थी के संबंद में ये कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति मंत्र नहीं जानता हो पूजन की विधी भी नहीं जानता हो तो ऐसे पूजन काम में अगर श्रद्धा के साथ सर्फ आर्थी ही कर ली जाए तो भी प्रभू उसकी पूजा को इश्वर की शक्ति उस ज्योती में समा जाती है जिसको भक्त अपने मस्तक पर ग्रहण करके धन्य हो जाते हैं आर्थी वो माध्यम है जिसके द्वारा दैविय शक्ति को पूजन स्थल तक पहुचाने का मार्ग मिलता है उमीद करती हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले